टाटा ग्रुप ने तेरह हज़ार करोड़ रुपए की लागत से lithium ion battery बनाने की एक कंपनी गुजरात में लगाने की घोषणा करी है। ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि अगर ये सारी चीज़ें एकदम जैसे सोची जा रही है वैसे चलती है तो इंडियन इकोनॉमी को ये रिवोल्यूशनाइज कर देगी। इतना गहरा इसका इम्पैक्ट पड़ेगा जितना आज के समय में बहुत सारे लोग सोच भी नहीं पा रहे हैं। चलिए इस टॉपिक को डिस्कस करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ lithium ion battery, कह सकते हैं कि ये फ्यूचर है, यही फ्यूचर है। जैसे आज तक फॉसिल फ्यूल, पेट्रोल, डीजल का इस्तेमाल किया जा रहा था, आज के समय में lithium ion battery ही सब कुछ है। इवन जो स्मार्टफोन, जो लैपटॉप हम यूज़ कर रहे हैं, सब जगह इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक जानने के पहले थोड़ा जान लेते हैं कि अगर लिथियम रिजर्व की बात करते हैं पूरी दुनिया में, तो एक नंबर पे बोलीविया आता है, फिर चिली, फिर आपको ऑस्ट्रेलिया, फिर चाइना, फिर अर्जेंटीना, और पाँचवें नंबर पे आता है, सॉरी पाँचवें नंबर पे इंडिया आता है और छठवें नंबर पे आता है अर्जेंटीना। ये ध्यान दीजिएगा, ये रिजर्व सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर में जो लिथियम मिले थे उसके हिसाब से है, लेकिन आपको पता है कि राजस्थान में इससे भी बड़ा रिजर्व हमको मिला है। लगभग लगभग 10 मिलियन टन के आसपास में हमारे पास रिजर्व हो चुके हैं लिथियम के। और अगर इस हिसाब से आप देखते हैं तो भारत पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पे आता है, बोलीविया चिली के बाद से तीसरे नंबर पे आता है पूरी दुनिया में। जी हाँ, आप सोचिए कि तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा लिथियम रिजर्व हमारे पास मिल रहा है, कितना ये बड़ी बात हमारे लिए है। लेकिन दिक्कत ये है ना कि उस लिथियम को एक्सट्रैक्ट करके बैटरीज बनाने की क्षमता हमारे पास अभी नहीं थी। इस मामले में चीन हमसे बहुत आगे था। पूरी दुनिया में जितनी lithium ion बैटरीज दिखती है ना, मैक्सिमम कंपोनेंट, मैक्सिमम हिस्सा उसका चाइना मैन्युफैक्चरिंग करता है। मज़ेदार बात यह है, वो समझता है कि lithium ion batteries फ्यूचर है, उसको पकड़ के बैठा हुआ है। लेकिन अब धीरे धीरे ये गेम ना बदल रहा है, क्योंकि टाटा ग्रुप ने घोषणा कर दिया है कि भारत का पहला lithium ion batteries बनाने की कंपनी ये गुजरात में स्टैब्लिश करेंगे। लगभग इसका कॉस्ट आएगा 1.6 बिलियन डॉलर, 130 बिलियन रुपीस कह सकते हैं कि इसका कॉस्ट टोटल आने वाला है। और इसकी जो टोटल क्षमता होगी वो 20 जी डब्ल्यू एच के आसपास में होगी, और इसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तेरह हज़ार लोगों को रोज़गार भी मिलेगा। ये बहुत ही अच्छी इसके साथ बात है। इसके साथ आप समझिए इस चीज़ को कि भारत में जो एक आंकड़ा बताता है कि 2022 में जो हमने टोटल इंपोर्ट किया था lithium ion batteries का, उसका कीमत था 1.8 बिलियन डॉलर, बहुत ही ज़्यादा। और ये दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है, लगातार बढ़ रहा है। और लगभग इसका 85% हिस्सा हमने इंपोर्ट किया था चाइना से। अब हमारे लिए सरदर्द ये था कि जब पेट्रोल डीजल से सारा काम हो रहा था तो भी हम दूसरे देशों से खरीद रहे थे, और जब लिथियम से काम हो रहा है तो भी हम चाइना से इंपोर्ट कर रहे थे, तो फिर दिक्कत ही दिक्कत है, पेट्रोल में भी दिक्कत, लिथियम में भी दिक्कत। लेकिन जब ये कंपनी स्टैब्लिश होकर मैन्युफैक्चरिंग शुरू करेगी, चाइना से हमारी डिपेंडेंसी बढ़ घट जाएगी, और उसके अलावा दुनिया को हम lithium ion batteries, made in India batteries export करेंगे, सेल करेंगे, पूरी दुनिया के लिए पावर हाउस का काम करने लग जाएंगे। तो सोचिए कितना बड़ा हमारी इकॉनमी को यह फ़ायदा पहुंचने वाला है। इसलिए बिल्कुल ये इंडियन इकॉनमी के लिए गेम चेंजर होने वाला है। आई होप आपको सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching, thank you very much.